आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कशन करने वाली हूँ कि अपने आप मेटाबॉलिज्म rate को किस तरह से हाई रख सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं और ये मेटाबॉलिज्म आखिर होती क्या है, इसको बढ़ाना इतना क्यों ज़रूरी होता है। और प्रेग्नेंट लेडीज़ भी अगर मेरी इस वीडियो को देख रही हैं तो प्लीज़ स्किप ना करें क्योंकि ये इक्वली आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी कुछ अगर आपने खाया पिया है, अगर पूरी की पूरी एनर्जी उसमें कन्वर्ट नहीं हो रही है तो वो आपके और आपके बच्चे के लिए सही नहीं है। यानी कि जो कुछ भी आपने खाया पिया है, अगर आपका मेटाबॉलिज्म हाई होगा तो वो आपको अच्छी एनर्जी में उसका कन्वर्जन होगा, लेकिन अगर मेटाबॉलिज्म आपका स्लो होगा तो वो फैट में, वो सारा जो खाना पीना जो भी आपने खाया है वो फैट में स्टोर होगा और आपको ऊपर से आलस्य भी बहुत ज़्यादा आएगा। तो आज की इस वीडियो को आप प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। जब कभी आपने देखा होगा कि एक पतला इंसान है, वो छः से सात रोटी भी खा जाता है, फिर भी उसके बदन में कोई भी चर्बी नहीं चढ़ती है, कोई भी फैट का कंटेंट नहीं आता है। लेकिन वहीं पर आपने कुछ ऐसे हेल्दी लोगों से बातें की होंगी, उनका ये रेगुलर कहना होता है कि मैं बहुत ज़्यादा नहीं खाती या मैं बहुत ज़्यादा नहीं खाता, एक से दो रोटी खाता हूँ फिर भी बहुत ही ज़्यादा सुस्ती होती है और फैट बहुत ज़्यादा होता है। अब इन दोनों के बीच में क्या कनेक्शन है? इन दोनों के बीच में सिर्फ एक मेटाबॉलिज्म rate का कनेक्शन है। जो पतला वाला इंसान है उसके अंदर मेटाबॉलिज्म rate बहुत हाई है और जो हेल्दी इंसान है उसके अंदर मेटाबॉलिज्म rate कम है, जिससे कि जो भी उन्होंने खाया पिया है उसकी पूरी की पूरी एनर्जी का कन्वर्जन नहीं हो रहा है, बल्कि वो फैट के अंदर ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो आपको इसी को क्योर करना है, कैसे कर सकते हैं। और ऐसी कोई भी आपको diet plan नहीं बताने वाली हूँ जो कि बहुत ज़्यादा महंगे होंगे, आपको कोई ऐसी प्रोटीन शेक नहीं बताने वाली हूँ, बल्कि आपकी डेली दिनचर्या में कुछ ऐसे बेसिक परिवर्तन अगर आप करते हैं उससे आपको बहुत हद तक राहत मिलेगी। आपका मेटाबॉलिज्म स्लो स्लो के बजाय बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा और आप खुद महसूस करिएगा कि एक महीने के बाद इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका weight loss भी होगा, आपको एनर्जी भी अच्छी मिलेगी, आपको काम करने में स्फूर्ति मिलेगी, जितना पहले आलस्य आता था वो आलस्य भी आपको नहीं आएगा। तो सबसे पहली टिप के बारे में बातें करते हैं। आपको दो ग्लास गुनगुना पानी सुबह उठते उठते आपको पीना है, चाहे आप प्रेग्नेंट लेडीज़ हो, नॉन प्रेग्नेंट हो, बड़े हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, सब के लिए गर्म पानी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। हर एज ग्रुप का इंसान गर्म पानी का सेवन करना स्टार्ट कर दे। अगर गर्म पानी के फ़ायदे की अगर मैं बात करूंगी तो कंप्लीट एक आठ से नौ मिनट का वीडियो हो जाएगा, लेकिन इस टॉपिक को यहाँ पर कवर नहीं करना है, मैं सेपरेट इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी। लेकिन आप नटसेल में ये जान लीजिए कि आपके मेटाबॉलिज्म को तुरंत से अगर बूस्टअप करेगा कोई तो वो है आप सुबह सुबह गुनगुना पानी रेगुलर बेसिस पे पीना शुरू कर दें।
आप खुद फ़र्क महसूस कर सकते हैं। और जब भी अगर आप नाश्ता करते हैं, लंच करते हैं और डिनर करते हैं तो बहुत ही हेवी, और बड़े लोगों ने भी हमें बताया है कि बच्चे जो भी खाओ पेट भर के भोजन करो, लेकिन ये चीज़ें यहाँ पर फेल हो जाती हैं। जो दूसरा टिप है बहुत बड़ा कि कभी भी आपको पेट भर के भोजन नहीं करना है। चाहे आपके पास कितने सारे फूड अवेलेबल हों, आपको लग रहा है कि हाँ पूरा बुफे है, बहुत अच्छे अच्छे आइटम हैं, जो भी चीज़ें आपके सामने हैं, कभी भी पेट भरने की कोशिश ना करें। आपने सुना होगा अपनी मम्मी से, नानी से ज़रूर सुना होगा कि सुबह का जो नाश्ता है वो राजा के जैसा करना चाहिए, दोपहर का जो लंच है वो राजकुमार के जैसा करना चाहिए और रात का जो डिनर है वो बिल्कुल भिखारी के जैसा करना चाहिए। इस पे भी मैं आऊँगी, लेकिन इसके पहले मैं लॉजिक आपको ये बता दूं कि आपको पेट भर के भोजन क्यों नहीं करना चाहिए। पेट भर के जब आप भोजन करते हैं तो होता क्या है कि आपको एनर्जी नहीं लगती है बल्कि सुस्ती आती है। तो आप क्या करना चाहोगे कि आप आराम करना चाहोगे। जब आप बॉडी को एक्स्ट्रा आराम देते हैं, स्फूर्ति नहीं दिखाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी आप पूरे ज़्यादा एक्सॉस्टेड हैं कि आपने पेट भर के भोजन किया तो आपकी पूरी एनर्जी लग गई है डाइजेशन का काम करने में। कुछ आपने अगर जगह छोड़ी होती तो आपको बाकी चीज़ों के ऊपर भी ज़्यादा ध्यान रहता, आप स्फूर्ति में महसूस कर सकते थे। लेकिन आपकी पूरी की पूरी एनर्जी चली गई डाइजेशन को कंप्लीट करने के लिए, यानी कि आप बहुत ही ज़्यादा सुस्ती, लेथार्जिक फील कर सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आपको चार रोटी खाने की आदत है, चार रोटी ना खाइए बल्कि तीन रोटी खाइए। तीन रोटी से आदत धीरे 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 आपकी बन जाएगी, तो फिर आपको दो रोटी में कन्वर्ट करना है। और आप महसूस करिएगा कि एक रोटी के बाद आपको भूख लगना ही बंद हो गई, तो जो आपके शरीर की नीड है वो एक रोटी की नीड है। हम जो एक्स्ट्रा जो भोजन करते हैं वही आपके फैट के कंटेंट को बढ़ाता है, आपके अंदर आलस्य लाता है, आपके मेटाबॉलिज्म को स्लो करता है। तो अगर आपकी खाने की जो भूख है वो एक से दो रोटी की है तो उसको चार ना बनाएं। अगर आपको चार रोटी ही खानी है, आपको कंप्लीट करना है अपनी डाइट, तो आप जो तीन बड़े बड़े मील्स ले रहे हैं, जैसे कि सुबह, दोपहर और रात, आप तीन बड़े मील्स ले रहे हैं, इसको तीन ना करके आपको छः बार में खाना है। और जितनी भी फूड की क्वांटिटी है सबको डिवाइड कर दीजिए, मतलब छः बार खाइए उतना ही भोजन खाइए। जैसे कि मान लीजिए इतनी आपने सब्जी ले रखी है, चार रोटी पांच रोटी ले रखी है, तो सब्जी को आप बढ़ा सकते हैं। सब्जी अगर ग्रीन वेजिटेबल है तो उसको बढ़ा सकते हैं, अगर बहुत ज़्यादा ऑयली है तो उसको कम कर सकते हैं। और उसके साथ आप एक रोटी दो रोटी रखिए और अंतराल पे, जैसे दो से तीन घंटे के अंतराल पे आप फिर से भोजन करने बैठ जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस टाइम तक होता क्या है कि आपका जो फूड अंदर गया था वो अच्छी तरह से उसकी डाइजेशन हो गई और कन्वर्जन हो गया एनर्जी के अंदर।
आपका फैट का कंटेंट नहीं स्टोर हुआ, आपको आलस्य भी नहीं लगा, स्फूर्ति भी बनी रही। आप ऐसा करके देखिएगा, आपको खुद अपने अंदर एक बहुत ही बड़ा चेंज महसूस होगा। अब जैसे मैंने आपको बताया कि आपका जो ब्रेकफास्ट होना चाहिए बहुत ही राजा के जैसा होना चाहिए, दोपहर का जो लंच है राजकुमार के जैसा, और डिनर होना चाहिए बिल्कुल आपको भिखारी के जैसा। तो भिखारी के जैसा कहने का मतलब कि आपको जितना हल्का से हल्का अगर आप भोजन कर सकते हैं रात के वक्त, आपको हल्का भोजन करना चाहिए, क्योंकि रात में सोने के पहले करीब दो से तीन घंटे पहले आपको भोजन कंप्लीट कर लेना है, ख़त्म कर लेना है खाने पीने का प्रोसेस। क्योंकि जब अगर आप सोने जाते हैं तो उस समय बॉडी आपकी हील होती है। बॉडी की जब हीलिंग हो रही होती है तो अगर आप बॉडी को काम में लगा दीजिएगा कि तुम डाइजेशन करो, तो वो हीलिंग का काम, वो जो रेस्ट प्रॉपर मिलना चाहिए आपको, वो नहीं मिलेगा, बल्कि पूरा का पूरा काम चल रहा है बस डाइजेशन को करने में कि बस फूड आया अब बस तैयार हो जा, उसकी बस धुलाई कटाई शुरू हो जाती है करना। तो आपको ऐसे काम नहीं करना है, आपको जितना हल्का भोजन रखिएगा उतना आपकी हीलिंग के लिए आपकी बॉडी तैयार होती है। क्योंकि जब आप रात में सोते हैं तो आपकी बॉडी अगले दिन के लिए फ्रेश होती है, आपकी बॉडी हील होती है। तो जितना आप इसको फूड कम दीजिएगा, डाइजेशन का काम कम होगा, तो बाकी चीज़ें अच्छी तरह से होंगी। अब रहा सवाल कि आपको दो से तीन घंटे पहले क्यों खा, खाना चाहिए, क्योंकि जब आप सोते हैं तो उस टाइम पे अगर आपका पेट खाली होगा तो अच्छी तरह से आपकी हीलिंग होगी और काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स और आप एनर्जेटिक महसूस करिएगा, आपकी मेटाबॉलिज्म rate भी हाई होगी। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपको खाने के पहले एक नियम होता है कि खाना खाने के आधा घंटा पहले आपको एक गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए। नॉर्मल पानी पीजिएगा, ठंडा बिल्कुल ना पीजिएगा। और आप हो सके तो गुनगुना पानी अगर पीना शुरू कर देते हैं तो इससे बड़ी अच्छी चीज़ कुछ हो ही नहीं सकती है। और खाना खाने के एक घंटे के बाद ही आपको पानी का सेवन करना है। चाहे आप गर्म पानी पीजिए तो बस सोने में सुहागा है, लेकिन अगर आप नॉर्मल से काम चलाते हैं तो खाना खाने के आधे घंटे के बाद आपको पानी का सेवन करना है। इन सब बातों के ऊपर थोड़ा-थोड़ा अगर आप ध्यान दे देते हैं तो विदाउट आपके किसी एक्सरसाइज के आप आराम से अपने मेटाबॉलिज्म को अपने कंट्रोल में रख सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें एड ऑन कर सकते हैं तो एक्सरसाइज को एड ऑन करिए, जैसे कि 30 मिनट की वॉक ही कर लीजिए। पूरे 24 घंटे में सिर्फ 30 मिनट आपको निकालना है, जिसमें सिर्फ आप टहल के, आप चाहे तो टहल टहल के बातें कर सकते हैं, टहल के कहीं पर अगर आपने ऑफिस से निकले तो चलो एक राउंड लगा लेते हैं, कुछ इसी तरह की चीज़ें आपको 30 मिनट अगर वॉक आप शामिल कर लेते हैं पूरे दिन भर में, यानी कि 24 घंटे में सिर्फ एक बार, उतना मोर देन इनफ है। अगर इससे ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं तो अच्छी बात है, मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि जिम में आप पसीना बहाइए, लेकिन थोड़े-थोड़े से चेंजेस अगर आप अपने लाइफ स्टाइल में करते हैं तो आपकी मेटाबॉलिज्म डेफिनेटली बहुत इंक्रीज होगी, आपका वेट कम होगा आपको एनर्जी लेवल ज़्यादा मिलेगी और आपको बीमारियां जो कि बहुत खाने वगैरह की वजह से आपको एसिडिटी होती थी, अपच होता था, बहुत ही पेट फूलता था, <clears throat> फिर आपको क्या होता था कि बहुत ही ज़्यादा आपको हार्ट बर्न होता था। कई बार क्या होता है कि हम ऑयली फूड खा लेते हैं, हमारा पूरा गला है वो जलने लगता है। तो इन सारे चीज़ों से आपको निजात मिलेगा। ये जो भी टिप मैंने आपको बताए हैं चारों से पांचों, अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो जल्दी से जल्दी आपका मेटाबॉलिज्म हाई होगा, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं तो 30 मिनट की वॉकिंग ही कर लीजिए। और 21 दिन के बाद इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर जाइएगा कि कितना ज़्यादा आपको फ़ायदा हुआ। मेरे इन टिप्स से आपको फ़ायदा हुआ है तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और शेयर करिए और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक के पेज को लाइक करना ना भूलें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much for watching Twins My World Care.